मुर्ख कौन? बादशाह अकबर अपने समय के एक महान शासक थे। उनके दरबार में बीरबल नाम के एक मंत्री थे। वे बहुत हंसमुख और हाजिर जवाब थे। बादशाह की हर छोटी बड़ी समस्या को हंसते हुए सुलझा देते थे। वे समय समय पर अपनी चतुराई से बादशाह का मन बहलाते रहते थे। एक दिन बादशाह अकबर बीरबल के साथ बैठे हुए किसी गंभीर समस्या पर विचार कर रहे थे। तभी एक मंत्री वहां आकर खड़े हो गए। बीरबल ने हंसकर कहा, आइए मूर्खराज। मंत्री हैरान होकर बीरबल की ओर देखने लगे। अकबर को भी बीरबल के मंत्री को मूर्खराज कहना अच्छा नहीं लगा, क्योंकि वे मंत्री बहुत विद्वान और समझदार थे। मंत्री थोड़ी ही देर वहां रुके। उनके जाने के बाद बादशाह ने बीरबल से पूछा, बीरबल, तुमने इतने बुद्धिमान मंत्री को मूर्खराज कैसे कह दिया? तुम्हारा इस प्रकार कहना शायद उन्हें भी अच्छा नहीं लगा, इसलिए बिना कुछ कहे ही वे लौट गए। बीरबल ने कहा, हुजूर, मनुष्य चार बातों से मूर्ख कहलाता है। एक, दो आदमी यदि अकेले बात कर रहे हों और तीसरा वहां बिना बुलाए चला आए तो वह मूर्ख होता है। दो, जब कोई दो आदमियों की बात पूरी हुए बिना तीसरा बीच में बोल उठे तो वह भी मूर्ख होता है। तीन, कहने वाले की पूरी बात सुने बिना बीच में बोलने वाला व्यक्ति भी मूर्ख कहलाता है। चार, जो मूर्ख की संगत करे वह भी मूर्ख है। बीरबल की ये चार बातें सुनकर बादशाह समझ गए कि बीरबल ने मंत्री को मूर्खराज क्यों कहा था।